Israel की यात्रा एक ऐसी यात्रा है जो इतिहास, संस्कृति और प्राकृतिक सुंदरता के अनूठे मिश्रण का वादा करती है। मध्य पूर्व में स्थित इस छोटे लेकिन विविधतापूर्ण देश में समृद्ध अनुभव चाहने वाले यात्रियों के लिए बहुत कुछ है। Israel की राजधानी Jerusalem एक गहरा ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व वाला शहर है। यह दुनिया के कुछ सबसे पवित्र स्थलों का घर है, जिनमें पश्चिमी दीवार, Church of the Holy Sepulchre और Dome of the Rock शामिल है। पुराने शहर की तंग गलियों से गुजरते हुए आप सदियों के इतिहास के बोझ को महसूस कर सकते हैं। विभिन्न धार्मिक और सांस्कृतिक प्रभावों का मेल एक ऐसा माहौल बनाता है जो मंत्रमुग्ध करने वाला और विनम्र करने वाला होता है। TelAviv भूमध्यसागरीय तट पर एक आधुनिक और जीवंत शहर, एक और अवश्य घूमने योग्य गंतव्य है। अपने जीवंत वातावरण, सुंदर समुद्र तटों और समृद्ध पाक दृश्य के लिए जाना जाने वाला TelAviv Jerusalem के प्राचीन आकर्षण के बिल्कुल विपरीत है। यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता प्राप्त शहर की बौहौस वास्तुकला इसकी सड़कों में एक अद्वितीय चरित्र जोड़ती है। नेवे ज़ेडेक के फैशनेबल इलाकों से लेकर हलचल भरे कार्मेल मार्केट तक TelAviv रचनात्मकता और विविधता का मिश्रण है। प्राकृतिक सुंदरता में रुचि रखने वालों के लिए मृत सागर एक प्रतिष्ठित गंतव्य है। अपनी उच्च नमक सांद्रता के लिए प्रसिद्ध मृत सागर आगंतुकों को अपने उछाल वाले पानी पर सहजता से तैरने की अनुमति देता है। तटों पर पाई जाने वाली चिकित्सीय मिट्टी अपने उपचार गुणों के लिए भी जानी जाती है। मृत सागर के आसपास का निराला परिदृश्य इसकी बंजर पहाड़ियों और क्रिस्टलीय पानी के साथ एक अवास्तविक और अविस्मरणीय अनुभव पैदा करता है। नेगेव रेगिस्तान में जाकर यात्री Israel के परिदृश्य के एक अलग पहलू की खोज कर सकते हैं। पेट्रा का प्राचीन शहर, जो पड़ोसी जॉर्डन में स्थित एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है, Israel के दक्षिणी सिरे से पहुंचा जा सकता है। आश्चर्यजनक रॉककट वास्तुकला और जटिल नक्काशी पेट्रा को एक उल्लेखनीय पुरातात्विक खजाना बनाती है। Israel का पाक दृश्य उसके परिदृश्य की तरह ही विविध है। ह्यूमस, फलाफेल और शावरमा के पारंपरिक स्वादों से लेकर समकालीन शेफ की नवीन रचनाओं तक देश भोजन के शौकीनों के लिए स्वर्ग है। TelAviv विशेष रूप से अपने विश्व स्तरीय रेस्तरां के लिए जाना जाता है, जो एक पाक यात्रा की पेशकश करता है जो इस क्षेत्र को आकार देने वाले बहुसांस्कृतिक प्रभावों को दर्शाता है। अपने सांस्कृतिक और प्राकृतिक आकर्षणों के अलावा Israel आध्यात्मिक अनुभव चाहने वालों के लिए एक गंतव्य है। गलील सागर, जहां यीशु ने चमत्कार किए थे, और जैतून पर्वत, जहां से Jerusalem का मनोरम दृश्य दिखाई देता है, ईसाइयों के लिए महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है। पश्चिमी दीवार यहूदी धर्म का सबसे पवित्र स्थल, गहरी श्रद्धा और प्रार्थना का स्थान है। Israel में यात्रा करने से विभिन्न समुदायों के सहअस्तित्व को देखने का अवसर भी मिलता है। यह देश विविध आबादी का घर है, जिसमें यहूदी, मुस्लिम, ईसाई और अन्य धार्मिक और जातीय समूह शामिल है। विभिन्न पड़ोसों की खोज और स्थानीय लोगों के साथ जुड़ने से Israel को परिभाषित करने वाले जटिल सामाजिक ताने-बाने की सूक्ष्म समझ मिल सकती है। Israel में यात्रा करते समय भूराजनीतिक संदर्भ का ध्यान रखना आवश्यक है। इस क्षेत्र में तनाव का इतिहास रहा है और वर्तमान स्थिति के बारे में सूचित रहना उचित है। स्थानीय रीति-रिवाजों और परंपराओं का सम्मान महत्वपूर्ण है और आगंतुकों को सांस्कृतिक संवेदनशीलता के बारे में पता होना चाहिए। अंत में, Israel की यात्रा एक मनोरम यात्रा है जो इतिहास, संस्कृति और प्राकृतिक चमत्कारों की परतों को उजागर करती है। Jerusalem की प्राचीन सड़कों से लेकर TelAviv के आधुनिक माहौल और मृत सागर और नेगेव रेगिस्तान के शांत परिदृश्य तक Israel अपने खजाने की खोज करने के इच्छुक लोगों के लिए एक समृद्ध और विविध टेपेस्ट्री प्रदान करता है।